नमस्कार and welcome to Curiously Education. दोस्तों आज 4th June 2022 है, हमारे टेबल पर हैं चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। कैपिटल एक्सपेंडिचर, ये सरकार के साथ जुड़ा हुआ जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है उसकी बात है। Then we have private capex, service charge के बारे में पीयूष गोयल साहब ने एक अपडेट दी है। And then we have 60,000 wagons for railways, इस, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो let's quickly start with capital expenditure by government. आगे बढ़े उससे पहले dear friends, please make sure कि आप इस लेक्चर को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर ज़रूर करें। और कल क्या है, कल है संडे, तो डियर फ्रेंड्स संडे को ये जो Financial News Analysis हैं और एक दूसरी सीरीज आती है एडिटोरियल एंड आर्टिकल analysis, इन दोनों का आपको एक रिवीजन लेक्चर अलग-अलग होंगे, राइट। तो Financial News Analysis के पिछले 5 से 6 दिनों के जो मोस्ट आईएमपी टॉपिक्स हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हम फिर से रिवाइज करेंगे कल। तो संडेज को ये एक इंपॉर्टेंट लेक्चर आता है जिसको आपको मिस नहीं करना है। एंड प्लीज मेक श्योर कि आप नए स्टूडेंट्स को इस सीरीज के बारे में ज़रूर बताएं। Capital expenditure, one of the most important thing to boost economy. कैसे? अब देखिए यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर क्या है, buildings, right. This is just one example. ऐसा नहीं है कि सिर्फ बिल्डिंग बनाने से सरकार अगर कोई बिल्डिंग बनाती है या फिर आपके शहर में let's say सरकार ने एक लेक बना लिया या फिर कोई रोड कंस्ट्रक्ट कर लिया, let's say road construct किया, राइट। तो एक रोड जो है वो सिटी ए और सिटी बी को कनेक्ट करने वाला एक रोड बनाया। अब ये जो हाईवे है इसके बीच में बहुत सारे छोटे बड़े गांव और टाउन्स होंगे, तो इनकी कनेक्टिविटी ए और बी तो एक दूसरे के साथ कनेक्ट होंगे, लेकिन ये सारे गांव और टाउन जो हैं वो एक दूसरे के साथ और ए एंड बी के साथ कनेक्ट होंगे। अब यहाँ पर पेट्रोल पंप्स खुलेंगे, यहाँ पर फ्यूचर में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग फैसिलिटीज़ खुलेगी, फिर हाईवे खाने पीने की चीज़ें जो हाईवे पर मिलती हैं, राइट, हाईवे फूड मॉल्स ऐसे फैंसी नाम दिए जाते हैं, तो इस प्रकार के रेस्टोरेंट्स खुलेंगे, इस प्रकार की होटल्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। पंचर वाले से लेकर कितने सारे लोगों का काम जो है वो यहाँ पर चलेगा, और इसके साथ जो कंपनीज रोड कंस्ट्रक्शन में एंगेज हैं तो उनको काम मिलेगा। तो ओवरऑल क्या हुआ, ओवरऑल इकोनॉमी को एक बूस्ट मिलेगा। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए फाइनेंस मिनिस्ट्री ने अब जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ जुड़ी हुई मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स जो हैं उनको कहा है कि जितने भी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं उनको स्पीड अप कीजिए, उनकी स्पीड बढ़ाइए, क्योंकि सितंबर 2022 तक जो फाइनेंशियल ईयर 23 का कैपिटल एक्सपेंडिचर का जो टोटल बजट टारगेट है इसका 60% सरकार सितंबर 2022 तक का खर्च कर देना चाहती है। अब आंकड़ों के ऊपर अगर हम नज़र डालें तो बजट में सरकार ने फाइनेंशियल ईयर 23 के लिए, let me write it down here ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, 23 के लिए कितना टारगेट रखा है कैपिटल एक्सपेंडिचर का, 7.5 लाख करोड़, राइट। ये फाइनेंशियल ईयर 23 का है और फाइनेंशियल ईयर 2022 में कितना था याद नहीं होगा, right. Let me write it down for you, कोई बात नहीं, याद नहीं है तो बस आपको यही समझना है कि एलसी लिख रहा हूँ यानी कि लाख करोड़, ठीक है। तो 6.2 लाख करोड़ रुपीस लास्ट ईयर था, उससे ज़्यादा का टारगेट रखा है इस साल 7.5 लाख करोड़, और 7.5 लाख करोड़ का 60% जो है वो सितंबर 2022 तक खर्च कर दे, यानी कि we are talking about somewhere around what 4.45 lakh crore rupees जो है वो खर्च कर देने की बात बताई। तो दैट्स वाई स्पीड अप जो है ये इंपॉर्टेंट है। नाउ कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है वो इकोनॉमी को बफे कर सकता है, इकोनॉमी को सपोर्ट या फिर बूस्ट कर सकता है, खास करके एक चैलेंजिंग एनवायरनमेंट में। अभी इन्फ्लेशन ज़्यादा है, जियोपॉलिटिकल रिस्क है और मॉनिटरी टाइटनिंग, ये तीन जो बड़े चैलेंजेस हैं इनको ओवरकम करने के लिए अगर कोई बूस्टर चाहिए हमें तो दैट इज कैपेक्स, राइट। तो सरकार ने अच्छा डिसीजन यहाँ पर लिया है। प्राइवेट कैपेक्स, प्राइवेट कैपेक्स की बात करें यानी कि private capital expenditure. Now let me tell you one more thing, economy की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आप समझ लीजिए। एक बड़ा सा जो प्लेन होता है ना, एरोप्लेन, एक बड़ा सा एरोप्लेन को अगर आपको अच्छी तरीके से चलाना है, राइट, मीन्स चार इंजन वाले भी प्लेन्स होते हैं, बट लेट्स से कि दो इंजन वाला अगर एक प्लेन है तो इसको अगर आपको अच्छी स्पीड पर, टॉप स्पीड पर चलाना है, राइट, उसका बेस्ट परफॉर्मेंस चाहिए, तो क्या होगा, आपको दोनों इंजन्स जो है ना वो ऑन करने पड़ेंगे, दोनों इंजन्स को चलाना पड़ेगा। तो इकोनॉमी के दो इंजन्स हैं, एक है गवर्नमेंट का इन्वेस्टमेंट और एक है प्राइवेट प्लेयर का इन्वेस्टमेंट। अब गवर्नमेंट के इन्वेस्टमेंट के बारे में तो हमने बात की, प्राइवेट प्लेयर का भी इन्वेस्टमेंट सरकार क्या करती है, मीन्स सरकार इन्वेस्ट करना जब स्टार्ट करेगी तब जाकर प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आएगा। जो मैंने एग्जांपल दिया ना उसी में ही इसका एक आंसर है कि सरकार ने रोड बनाने को इन्वेस्ट किया तो फिर लोगों ने पेट्रोल पंप्स खोले, लोगों ने पंचर की दुकान खोली, इन तरह से पंचर रिपेयर की दुकान, पंचर रिपेयर, पंचर करने की दुकान नहीं, पंचर रिपेयर करने की दुकान खोली, खाने पीने की दुकान या फिर रेस्टोरेंट्स, होटल्स एक्सेट्रा। तो ये प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कब आया? जब सरकार ने एक स्टेप उठाया तब। तो दोनों इंजन्स ऑन करना बहुत ही ज़रूरी है। और यहाँ पर जो खुशखबरी हमें देखने को मिल रही है दैट इज़ कि private capex, banks are seeing early signs of private capital expenditure growth. क्या प्राइवेट कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है ना उसका ग्रोथ भी नज़र आ रहा है, बैंक्स के पास से जो पैसे लोन के तौर पर लिए जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो है वो नज़र आ रही हैं। तो ये जो एक रिवाइवल नज़र आ रहा है इट इज़ फ्यूल्ड बाय ये जो दिस, ये जो ग्रोथ या फिर बैंक्स को जो ग्रोथ नज़र आ रहा है, तो इसमें लार्ज इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स की वजह से, फिर प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स की वजह से और higher utilization of working capital loans, ये तीन चीज़ें जो हैं ये इंडिकेट कर रही है कि अब प्राइवेट कैपेक्स जो है वो भी सही दिशा में जा रहा है। आईडीबीआई के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं Samuel Joseph, deputy managing director to be precise, तो उनका कहना क्या है, अब देखिए यहाँ पर, I believe there are visible green shoots, there is appetite for borrowing for corporates. The PLI projects are coming to the financing stage, and, and since there was a uh, hiatus of almost four years on capex cycle, there has to be some investment. Basically अब हमें देखने को मिल रहा है कि पीएलआई के प्रोजेक्ट जो है वो फाइनेंसिंग स्टेज पर आ रहे हैं, ग्रीन शूट्स नज़र आ रहे हैं, तो ये जो बीज हैं अब धीरे धीरे वो बड़े पेड़ की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, right. Loans are sanctions for ports, ports के लिए, एयरपोर्ट्स के लिए लोन्स सैंक्शंस हो चुकी हैं और इसी के साथ दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड एक्टिविटीज़ के लिए भी लोन्स जो है वो सैंक्शन हो चुके हैं। तो this are all positive signs. Service charge, restaurants के बारे में हमारे पीयूष गोयल साहब ने ये बताया है कि जो ये रेस्टोरेंट्स हैं वो अपना जो मेन्यू है उसकी जो प्राइस है वो सेट करने का जो काम है वो एक रेस्टोरेंट का रहता है, वो जैसे चाहे, राइट। पनीर टिक्का मसाला की प्राइस अगर वो पाँच सौ रुपये रखना चाहे तो भी रख सकते हैं, डिपेंड्स, फिर कोई आएगा नहीं आएगा दैट्स अ डिफरेंट थिंग। एक हज़ार रुपये रखें, पंद्रह सौ रुपये रखें, राइट। तो ये मेन्यू की प्राइस जो है वो सेट करना टोटली आउट ऑफ गवर्नमेंट के कंट्रोल है, मीन्स गवर्नमेंट इसमें किसी भी प्रकार का कंट्रोल जो है वो नहीं करती है। लेकिन रेस्टोरेंट्स जो है ना वो आपको सर्विस चार्ज नहीं कर सकते, वो ऐसा नहीं कह सकते कि उनके स्टाफ को पे करने के लिए या फिर अच्छी फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड करने के लिए वो जो सब्ज़ी की या फिर जो आपकी खाने पीने की चीज़ है उसकी प्राइस एक लेट्स से आपका हज़ार रुपये बिल हुआ और ऊपर से उसने सौ रुपये ऐसे सर्विस चार्ज डाल दिया, तो ये चीज़ अलाउड नहीं है, ये मिसलीडिंग है, ऐसा पीयूष गोयल साहब ने बताया। और उन्होंने कहा कि अगर आप इस प्रकार के चार्ज ले रहे हैं तो दैट इज़ इलीगल, बिकॉज ऐसा कोई भी लीगल ऑर्डर या फिर लीगल लॉ जो है वो नहीं है कि मीन्स ऐसी कोई गवर्नमेंट की बैकिंग नहीं है कि रेस्टोरेंट्स जो हैं वो हमसे सर्विस चार्ज कलेक्ट कर सके। और उन्होंने ये भी कहा कि बहुत सारी कंप्लेंट्स भी आ रही हैं लोगों की गवर्नमेंट को कि रेस्टोरेंट्स जो हैं वो सर्विस चार्ज ले रहे हैं, तो ऐसा रेस्टोरेंट्स को नहीं करना चाहिए, ये क्लियरली पीयूष गोयल साहब ने बता दिया है। Sixty thousand wagons for railways. अब बड़ी बड़ी कंपनीज जैसे कि एक है Titagarh wagons, Texmaco rail and engineering, तो ऐसी टोटल पांच बड़ी कंपनीज हैं जिनको बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स मिले हैं कि सिक्सटी थाउजेंड वैगन्स जो हैं, जो ट्रेन के डिब्बे होते हैं, तो ये डिब्बे पहुंचाने हैं।
और ये दोनों कंपनीज ने मिलकर कुछ 23,000 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट जो है, ये पांच कंपनीज ने मिलकर 23,000 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट जीता है। और इसमें दूसरे नाम है Hindustan engineering industries, commercial engineer and body builders को, ओरिएंटल फाउंड्री, तो ये कुछ दूसरी कंपनीज हैं। और ये सारे डिब्बे जो हैं 2025-26 तक बिल्ड करके डिलीवर करने हैं। टीटागढ़ वैगन जो है उनको सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला है, 24,177 डिब्बे बनाएंगी ये कंपनी। और टेक्समैको रेल जो है वो 20,067 वैगन्स बनाएगी। और रेलवे के पास फिलहाल कुछ 3 लाख जितने वैगन्स हैं और ये जो नए 60,000 वैगन्स ऐड होंगे तो इससे इसकी कैपेसिटी और ज़्यादा बढ़ेगी। ये एक साथ ऐड नहीं होंगे, जैसे जैसे बनते जाएंगे वैसे वैसे ऐड होते जाएंगे। तो you know ये ऐसे फेड किया जाएगा इसको, एक साथ 3 लाख वैगन्स है, 60,000 वैगन्स जो हैं वो ऐड नहीं होंगे, लेकिन आने वाले 3-4 साल के अंदर ये सारे वैगन्स जो हैं 60,000 जो है वो ऐड हो जाएंगे, which is very good for our railways capacity. That's everything in today's discussion dear friends. Saturday है तो इतनी कोई ख़ास खबरें नहीं थी, जो भी खबरें थी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। Don't forget to share this lecture. Thank you very much to all those students who are doing it on regular basis, and please don't think like it कि आप कोई और शेयर कर लेगा, आप शेयर नहीं करेंगे तो चलेगा। नो, आप शेयर कीजिए, राइट, क्योंकि आप अगर शेयर करेंगे तो कोई नया स्टूडेंट आएगा। आप ऐसा सोचेंगे कोई और कर देगा तो फिर ये कोई और कोई और के चक्कर में कोई शेयर ही नहीं करेगा। So that's everything from my side. Thank you very much for your love and support. God bless you all. Jai Hind.